तो यहाँ पर मुझे एक piecewise defined linear function given है। linear का मतलब हुआ कि जो भी इसकी डेफिनेशन है, ये मुझे तीन अलग अलग इंटरवल्स दिए हुए हैं, जो भी इसकी डेफिनेशन है वो एक स्ट्रेट लाइन है। यहाँ पर मैं देखूँ x की पावर वन है, यहाँ भी वन है और यहाँ पर भी वन है, तो ये तीनों स्ट्रेट लाइंस के पार्ट होंगे, यानी कि लाइन सेगमेंट्स होंगे। अगर मैं इनको ग्राफ में बनाऊंगा तो ये लाइन सेगमेंट्स बनेंगे। और मुझे इस फंक्शन की domain और range निकालनी है। तो मैं चाहूँगा एक बार आप वीडियो वीडियो पॉज करके एक बार खुद ट्राई करें इसकी domain और range निकालना। domain का मतलब होगा वो सारे पॉइंट्स जिस पे डिफाइंड आउटपुट आएगा और range का मतलब होगा वो सारी वैल्यूज जो ये फंक्शन लेगा। तो अगर मैं domain की बात करूं पहले, जो कि मुझे यहाँ पर देख के ही पता लगाई जा सकती है, तो वो होगी वो सारी वैल्यूज जिस पे डिफाइंड होगा। तो अगर मैं सबसे छोटी वैल्यू से सबसे बड़ी वैल्यू निकालूं, यहाँ से यहाँ तक मेरा फंक्शन डिफाइंड है, तो मैं बोल सकता हूँ वो मेरी domain होगी। तो इन तीनों डेफिनेशंस में सबसे छोटी वैल्यू है माइनस सिक्स, यानी कि मेरी डेफिनेशन, मेरी domain जो है वो माइनस सिक्स से शुरू होगी। माइनस सिक्स को मैं इंक्लूड नहीं करूंगा क्योंकि यहाँ पर इक्वल टू का साइन नहीं है, यहाँ पर सिर्फ लेस देन है। तो माइनस सिक्स से मेरी काउंटिंग शुरू होती है। माइनस सिक्स से मैं जाता हूँ माइनस थ्री तक, minus six to minus three, इस पर मेरा डिफाइंड है। माइनस सिक्स को मैं इंक्लूड नहीं करूंगा और माइनस थ्री को करूंगा। दूसरी डेफिनेशन बोलती है माइनस थ्री से फोर तक भी डिफाइंड है, तो यहाँ पर मैं ऐड कर देता हूँ। दूसरी डेफिनेशन हो जाएगी माइनस थ्री से फोर, तो माइनस थ्री इंक्लूडेड है और फोर माइनस थ्री इंक्लूडेड नहीं है और फोर भी इंक्लूडेड नहीं है। तो ये माइनस सिक्स से माइनस थ्री जाता है प्लस माइनस थ्री से फोर जाता है। तो इन दोनों को अगर मुझे जोड़ के लिखना हो तो मैं बोलूँगा ये माइनस सिक्स से फोर तक पूरा डिफाइंड है, क्योंकि माइनस थ्री पे यहाँ नहीं, यहाँ पर डिफाइंड है। तो ये मैं इसको दोनों को हटा दूँ, मैं बोल सकता हूँ ये माइनस सिक्स से फोर तक डिफाइंड है। और अगर मैं तीसरी डेफिनेशन भी ऐड कर दूँ, इसमें प्लस अगर मैं कर दूँ, मैं बोलूँ ये फोर से, और यहाँ पर फोर मेरा इंक्लूडेड है, ये फोर से डिफाइंड है, फोर से लेकर सिक्स तक डिफाइंड है, तो मैं बोलूँगा कि इन दोनों के हिसाब से माइनस सिक्स से फोर यहाँ पे और फोर से सिक्स यहाँ पे, तो इन दोनों को अगर मैं ऐड करूँ तो ये बनेगा माइनस सिक्स से लेकर सिक्स तक। इसको अगर मैं जोड़ दूँ माइनस सिक्स से सिक्स तक, तो इसकी domain जो है वो हो जाएगी माइनस सिक्स से सिक्स। और अगर maths की लैंग्वेज में लिखना हो तो मैं इसको ऐसे लिखूंगा, इसको यहाँ से हटाता हूँ, इसको लिखूंगा मैं, जो इसकी domain है, domain वो हो जाएगी x belongs to, ये सेट बनेगा x belongs to real such that, such that x belongs to minus six से सिक्स। छोटा वाला जो ये जो माइनस सिक्स है ये इंक्लूड नहीं होगा, और ये जो सिक्स है पॉजिटिव सिक्स है ये इंक्लूड होगा क्योंकि यहाँ पर इक्वल टू का साइन है। तो ये हो जाएगी इसकी domain.
अब बात करते हैं range की। तो range निकालने के लिए मुझे ये पता लगाना पड़ेगा कि किस डोम, किस डेफिनेशन के लिए इसके आउटपुट क्या क्या आ रहे हैं। और वो निकालने का सबसे बढ़िया तरीका ये होगा कि मैं इसका ग्राफ ही बना देता हूँ। तो अगर मैं इसका ग्राफ बनाने की कोशिश करूँ तो मैंने ये दो लाइन बनाई, ये हो गई मेरी वाई एक्सिस और ये हो गया मेरा एक्स एक्सिस। तो ये हो गया मेरा, ये हो गया मेरा एक्स और ये हो गया मेरा वाई। हो सकता है मुझे नेगेटिव एक्स और नेगेटिव वाई की ज़रूरत पड़े, अगर पड़ेगी तो मैं इसे एक्सटेंड कर लूँगा, सिर्फ बना ही देता हूँ मैं। तो ये हो गया मेरा एक्स एक्सिस, ये हो गया ज़ीरो और इसकी domain माइनस सिक्स से सिक्स तक है तो मैं वो पॉइंट्स डाल देता हूँ। ये minus six, minus five, minus four, minus three, minus two, minus one और यहाँ पर हो जाएगा one, two, three, four, five और सिक्स। अब देखते हैं इसके आउटपुट क्या क्या आएंगे। अगर मैं पहली डेफिनेशन देखूँ जो है माइनस सिक्स से माइनस थ्री तक और मुझे इसके हिसाब से ग्राफ बनाना हो तो मुझे ये लाइन जो है एक्स प्लस सेवन यानी कि जो आउटपुट है मेरा g x, g x equals to x plus seven, g x की वैल्यू यहाँ पर मेरी वाई है, तो मुझे बनानी है line y equals to x plus seven. ये बनानी है माइनस सिक्स से माइनस थ्री तक। उसके लिए मुझे दो पॉइंट चाहिए होंगे। पहला पॉइंट मैं लेता हूँ माइनस सिक्स और दूसरा लूँगा माइनस थ्री। अगर दोनों एंड पॉइंट्स पे मुझे पता लग जाएगा कि इसका आउटपुट क्या है तो मैं उन दोनों को ज्वाइन कर दूंगा और बोलूँगा कि वो मेरी लाइन है। तो अगर मैं माइनस सिक्स देखूँ, माइनस सिक्स जब इसमें जाएगा तो ये हो जाएगा माइनस सिक्स प्लस सेवन, जो कि हो जाएगा माइनस सिक्स प्लस सेवन, लिख लेता हूँ माइनस सिक्स प्लस सेवन, ये हो जाएगा वन। तो यानी कि माइनस सिक्स पे मेरा आउटपुट है, मैं माइनस सिक्स बनता हूँ, माइनस सिक्स पे मेरा आउटपुट है वन, ये हो गया माइनस सिक्स पे मेरा आउटपुट है वन। इसको मैंने ओपन इसलिए किया क्योंकि यहाँ पर माइनस सिक्स इंक्लूडेड नहीं है domain में। ये माइनस सिक्स को अप्रोच करेगा, माइनस सिक्स तक पहुंचेगा, लेकिन एग्जैक्टली माइनस सिक्स नहीं आ पाएगा, तो उसी वजह से ये एग्जैक्टली वन नहीं आ पाएगा, वन को अप्रोच करेगा। फिर आते हैं माइनस थ्री पे। माइनस थ्री में अगर मैं सेवन ऐड करूँ, ये हो गया माइनस थ्री प्लस सेवन, तो ये हो जाएगा फोर, यानी कि माइनस थ्री पे इसकी वैल्यू है फोर, माइनस थ्री और ये हो जाएगा टू, टू, थ्री और फोर। माइनस थ्री पे इसका आउटपुट हो जाएगा फोर, फोर को मैंने क्लोज कर दिया क्योंकि यहाँ पर माइनस थ्री इंक्लूडेड है, और इन दोनों को अगर मैं ज्वाइन कर दूँ तो ये मेरी, ये मेरा पहला पार्ट हो जाएगा इसकी डेफिनेशन का, यानी कि मैंने माइनस सिक्स से थ्री में इसके साथ क्या हो रहा है वो मैंने बता दिया। अब आगे देखते हैं, फिर है माइनस थ्री से फोर, यानी कि माइनस थ्री से फोर ये वाला पार्ट। तो इसके लिए भी मैं वही करता हूँ जो मैंने, जो मैंने पहले डेफिनेशन के लिए किया। माइनस थ्री से फोर तक मेरी डेफिनेशन है y इक्वल्स टू, इसको यहाँ से हटाते हैं, y equals to one minus x. तो मैं माइनस थ्री डालने की कोशिश करता हूँ पहले। जब मैं माइनस थ्री डालूंगा तो ये हो जाएगा माइनस थ्री एक्स की जगह जाएगा, ये हो जाएगा one minus minus three, one minus minus three, तो ये हो जाएगा one minus minus plus one plus three और ये हो जाएगा फोर। और फोर को मुझे यहाँ पे ओपन करना होगा क्योंकि ये माइनस थ्री पे इक्वल टू का साइन नहीं है यहाँ पे। तो फोर को मैं ओपन करता हूँ, माइनस थ्री और फोर, ये है फोर, इसको मैंने ओपन कर दिया। बट उससे फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि इससे जो पिछली डेफिनेशन है उस पर इसकी वैल्यू फोर ही आ रही थी, तो यहाँ से ओपन कर दिया। फिर है वैल्यू फोर जो इसका दूसरा एंड पॉइंट है। फोर अगर मैं इसमें डालता हूँ तो ये हो जाएगा one minus one minus four, four, और वन माइनस फोर हो जाएगा, वन माइनस फोर हो जाएगा माइनस थ्री, यानी कि अब मुझे इसको नीचे डालना पड़ेगा। इसको नीचे ले जाते हैं, इसको मैं और नीचे ले जाता हूँ और ये मैं नेगेटिव वाई बना देता हूँ। ये हो गया मेरा माइनस वाई और ये है minus one, minus two, minus three, minus four, minus five and so on. जो है मेरा, जो मेरा इस बार इनपुट है वो है फोर और फोर पे मेरा आउटपुट आ रहा है माइनस थ्री। तो ये फोर और ये माइनस थ्री, तो ये मैं बना देता हूँ फोर माइनस थ्री पे, ये मैंने बना दिया। अच्छा, मुझे ये ओपन करना है क्योंकि फोर, फोर इस डेफिनेशन में इंक्लूड नहीं होगा, फोर की वैल्यू अगले वाली डेफिनेशन से आएगी। अब इन दोनों को मुझे ज्वाइन करना है, इसके लिए मैं एक लाइन बनाता हूँ। ये लाइन यहाँ से जाएगी और यहाँ तक, ये हो गई लाइन। तो ये मेरी दूसरी डेफिनेशन भी हो गई। अब बची तीसरी डेफिनेशन जो है टू एक्स माइनस इलेवन। इसको मैं यहाँ से हटाता हूँ और तीसरी डेफिनेशन है two x minus eleven, two x minus eleven. इसमें मुझे डालने हैं पॉइंट्स फोर और सिक्स। इससे मुझे पता लगेगा कि ये वाली लाइन कहाँ से कहाँ तक जाएगी। तो अगर मैं इसमें फोर डालूँ तो ये हो जाएगा two into four, two into four हो जाएगा eight minus eleven, eight minus eleven हो जाएगा माइनस थ्री, यानी कि इसकी कहानी शुरू होती है माइनस थ्री से। तो फोर पे ये माइनस थ्री होगा और जहाँ पर मेरी पिछली डेफिनेशन रुकी वहीं से मेरी अगली शुरू हो जाएगी। इसको मैं यहाँ पर क्लोज कर दूंगा। यह है फोर माइनस थ्री। दूसरी वैल्यू जो है वो है सिक्स। सिक्स अगर मैं इसमें डालता हूँ, इसको यहाँ से हटाता हूँ, तो सिक्स अगर मैं इसमें डालूंगा तो ये हो जाएगा टू इंटू सिक्स जो कि है ट्वेल्व माइनस इलेवन। तो ट्वेल्व माइनस इलेवन होता है वन, तो यानी कि ये सिक्स पे वैल्यू जाएगी वन, और वन भी मैं इंक्लूड करूंगा क्योंकि यहाँ पर ये सिक्स इंक्लूडेड है। तो इसको भी अगर मैं ज्वाइन कर दूं तो ये मेरा ग्राफ बन गया इस piecewise defined function का। अब इसको मैं देख के बोल सकता हूँ कि जो मेरी domain है वो है माइनस सिक्स से सिक्स, जो कि मैं पहले निकाल चुका हूँ, जिसमें मेरा माइनस सिक्स इंक्लूडेड नहीं है, तो यहाँ पर मैंने इसको ओपन कर दिया। इसकी range निकालने के लिए मुझे देखना होगा कि ग्राफ वाई एक्सिस पे कौन सी कौन सी वैल्यूज़ ले रहा है। तो सबसे ऊंची वैल्यू ले रहा है ये वाली, और सबसे नीची वैल्यू ले रहा है ये वाली। इसके बीच में सारी वैल्यूज़ ले रहा है। तो सबसे नीची वैल्यू हो गई यहाँ पर ये माइनस थ्री और सबसे ऊँची वैल्यू है फोर। ये फोर, ये माइनस थ्री से फोर तक सारी वैल्यूज़ कहीं ना कहीं ले रहा है। तो यहाँ से मुझे समझ में आता है कि इसकी जो range हो जाएगी वो होगी माइनस थ्री से फोर और यहाँ माइनस थ्री भी इंक्लूड होगा और फोर भी इंक्लूड होगा। तो यहाँ मैं लिखता हूँ इसकी जो range है ये हो जाएगी, जो जी एक्स मुझे फ़ंक्शन गिवन है जी एक्स बिलोंग्स टू ये माइनस थ्री से शुरू होगा और ये फोर तक जाएगा, माइनस थ्री से फोर।